Assalamualaikum, Welcome to StudentTube आज के इस लेक्चर में चेप्टर 6 आइकॉम पार्ट 1 बिजिनसमेद बुके शाहिज जमाल की चेप्टर है बाइनरी नंबर्स कुशन है हमाई पास 6.12 इसका पार्ट A है Convert the binary number 111011 to its decimal तो यहाँ पर हमें पता है इसे किस तरह से करना है 1110111 तो 1 multiply by 2 plus 1 multiply by 2 plus 1 multiply by 2 plus 1 multiply by 2 So 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 2 की पावर 6 that means 2 multiply by 2 यानिकि 2 times करना है तो यह हो जाएगा 64 plus 1 2 की पावर 5 है मतलब कि 32 plus 2 की पावर 4 है तो 1 multiply by 16 plus 0 multiply by 8 plus 1 multiply by 2 2 जाए 4 plus 1 multiply by 2 जाए 2 plus 1 multiply by 2 की पावर 0 तो यह हो गया 1 के एक्वल 64 जाए 64 plus 32 जाए 32 plus 16 जाए 16 plus 8 0 जाए 0 plus 4 जाए 4 plus 2 जाए 2 plus 1 जाए 1 इन सब को प्लास करेंगे 64 plus 32 plus 16 plus 4 plus 2 plus 1 1 1 9 हमारा answer है अगला part करते हैं इसका part B में है convert the decimal fraction 0.1875 to its binary तो हमने यहाँ पर LCM की तरह से column बनाना है और से multiply करना है 2 से so 0.1875 यह 0.1875 यह 0. इधर आजाएगा अब multiply होगा 2 से 2 5 जाए 10 1 उपर 2 7 जाए 14 and 1 15 1 उपर 2 8 जाए 16 and 1 17 1 उपर 2 1 जाए 2 and 1 3 पोईंट कुछ नहीं बचा 0 multiply by 2 2 0 जाए 0 2 5 जाए 10 1 उपर 2 7 जाए 14 and 1 15 1 उपर 2 3 जाए 6 and 1 7.0 multiply by 2 2 0 जाए 0 2 0 जाए 0 2 5 जाए 10 1 उपर 2 7 जाए 14 and 1 15 0.1 क्योंकि आगे कोई number नहीं है जिस पर carry जाए तो फिर 1 1 यहाँ पर आएगा ठीक है फिर अगें 2 से करेंगे 2 0 जाए 0 2 0 जाए 0 2 0 जाए 0 2 5 जाए 10 आगे कोई number नहीं है जिसके अपर हम carry लगा सकें तो 1 आजाएगा यहाँ पर तो हमारा answer आगे 0.0011 तो यह था question जिसका part A और part B हमने solve किया उमीद करती हूं कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीद exercises and questions के लिए जाएंगो कर दें subscribe and साथ ही अपने classmate and friends से share भी जरूर करें for more you can visit our website www.studenttube.info Allah Hafiz